alia bhatt को बॉलीवुड की टॉप एक्ट्रेसेस में ऐसे ही नहीं माना जाता है, बल्कि वो अपने टैलेंट के दम पे वो जगह बनाई हुई हैं और इसका जीता जागता सबूत है ये वाली मूवी, मतलब Jigra movie. पहले jigra movie रिलीज हो चुकी है जो कि काफी इंटरटेनिंग है और अगर बात की जाए जितनी तारीफें मूवी मेकर्स और भी सारी कास्ट मिलाकर डिजर्व करती है, उतनी तारीफें सिर्फ अकेले alia bhatt डिजर्व करती हैं, क्योंकि वो हमेशा ही कुछ नया ट्राई करती हैं और यही वजह है कि वो बॉलीवुड की टॉप एक्ट्रेस मानी जाती हैं। और मुझे तो यही लगता है कि alia bhatt ने जो काम ये किया है वो अभी तक बॉलीवुड की कोई भी एक्ट्रेस नहीं कर पाई है। जो पहली एक्शन मूवी है जो कि किसी हीरो की वजह से नहीं बल्कि एक एक्ट्रेस की वजह से जानी जा रही है और वो है alia bhatt. वेल अगर मूवी की बात की जाए तो अगर मूवी को मैं एक लाइन में बोलूं तो मूवी पैसा वसूल है और पूरी इंटरटेनिंग है। और ये मूवी ऐसी मूवी है जिसको आज से पहले तुमने कहीं भी नहीं देखा होगा और खासकर इंडियन cinema में तो ऐसी मूवी बनी भी नहीं है। वेल भाई बहन के ऊपर बहुत सारी मूवी बन चुकी है, लेकिन हर बार बहन को भाई बचाता है, लेकिन पहली बार ऐसा हो रहा है कि एक बहन अपने भाई को बचा रही है और वो भी पूरी शिद्दत के साथ। जहां पर इंडियन एक्ट्रेसेस को बहुत ज्यादा कमजोर दिखाया जाता है, मतलब उनकी वीकनेस दिखाई जाती है, पर इस वाली मूवी में चीजें उल्टी की गई हैं और एक ऐसी लेडी को दिखाया गया जो कि अपने भाई के लिए दुनिया से लड़ सकती है। वेल पिछले काफी दिनों में लोग ये बातें कर रहे थे कि इंडियन cinema चेंज हो रहा है, पर असली चेंज तो इसे बोलते हैं जहां पर लीड में तुम एक फीमेल एक्टर को लेकर आते हो और मूवी कोई ज्यादा ड्रामेटिक नहीं होती है बल्कि एक्शन से भरपूर होती है। ये चीजें बहुत ही कम हुई है बॉलीवुड में और किसी चीज से नहीं, इस चीज से साबित होता है कि इंडियन cinema चेंज हो रहा है। पहले अगर मूवी की कहानी की बात की जाए, थोड़ा स्पॉइलर हो जाएगा, बस मोटे मोटे लफ्जों में कुछ चीजें बता देता हूँ कि एक भाई और बहन की कहानी है जिसमें बहन अपनी भाई के लिए पागल है, मतलब उसका बहुत ज्यादा ध्यान रखती है। फिर हो जाती है भाई के साथ कुछ उल्टी सीधी चीजें और वो पकड़ लिया जाता है। अब वो बहन जो अपने भाई के लिए कुछ भी कर सकती है, पूरी दुनिया से लड़ सकती है, उसके सामने चैलेंज है कि उसको वो कैसे निकालेगी। पहले उसको निकालने के लिए उसे क्या क्या पापड़ बेलना पड़ेंगे, जहां पर सारे एक्शन सीन्स आपको देखने को मिलेंगे। और मैंने पहले ही बोला था बहुत कुछ नया फील होने वाला है, जिसके बाद तुम एक चीज अपनी तरफ से मेंशन पक्का करोगे कि alia bhatt बॉलीवुड की टॉप एक्ट्रेस है इस वक्त की। और फिर लास्ट होते होते काफी इमोशनल चीजें तुम्हें देखने को मिलेंगी, जहां पर वो पुराना सॉन्ग फूलों का तारों का पूरे मूवी में उसका म्यूजिक चलना अलग वाइब लेकर आता है। इसके बाद तुम्हें यही लगेगा कि यार पैसा वसूल हो गया। वेल इससे ज्यादा अगर कुछ बताया जाएगा फिर बहुत सारे स्पॉइलर बन जाएंगे, स्पॉइलर के बिना तो बस ऐसे ही review दिया जा सकता है। फाइनली इस फिल्म को देखने के बाद मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ, श्रद्धा कपूर वर्सेज alia bhatt, कौन है टॉप एक्ट्रेस, उसको पूरी तरीके से एक्सप्लेन करूंगा। तब तक वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखो।